आपको बात करने वाले Facebook, Instagram, Twitter के बारे जो कि रिसेंटली काफी जाद चर्चा में आ गयते इनकी बारे में आपने नूस तो सुनी होगी यह बैन हो सकते हैं इंडिया में इसी के लेटर आपको बताने वालो क्या यह बैन होंगे की नहीं होंगे इंडिया में वीडियो को एंड स के लिए तो उसमें आपको तीन महिने का टाइम भी दिये गए था आप इनको पढ़ के समझ के अराम से आप इनको एकसेप्ट कर सकते हो तो तो तीन महिने का आज लास्ट दिन 26 में इस न्यू गाइड लाइन्स में कहा गया था कि जो भी सोशल मेडिया प्लेटफर्म कंपन सखेण लाते हिं जो की गयva wall me space होते हैं जो की गयाइस अधिकतर फेक मैसेज होते हैं सरसाथ आपको एक कौमक करने के लिए और आखेकर कौन ही मैसीज़ वगर फ्यलाता है उसकी तक पहुचने के लिए आपको क्फार्म करने थे चीफ जो भी इन सब्बॉर आज के अंदर स्लूशन भी निकाल के देना था और जो भी चीफ एपॉइंट करने थे उनको हर महिने आईटी मिनिस्टर गवर्मेंट को एक रिपोर्ट सेंड करने थी क्या आपको कंप्लेंस वगर आएं किनका सलूशन मिला की नहीं मिला उनके तक पहुंचे की नहीं पहुंचे तो यह सब चीज़ों के लिए एपॉइंट करना था चीफ यह सब चीज़ें चल रही थी और अभी तक किसी ने भी इसको एपॉइंट कर रहा नहीं है साथ-साथ किसी ने भी एकसेप नहीं किया है सिर्फ एक कंपनी जिसका नामे कू उसने एकसेप कर लिए गाइडलेंस वगरा और सा अगर वह हो जाता है तो हम लोग एकसेप कर लेंगे तो उन्हेंने भी थोड़ा टाइम मांगा इसको एकसेप करने के लिए लेकिन अगर देखे रहे हैं जो भी डेडलाइन दी थी वह आज है डेडलाइन जो की तीन महने का टाइम दिया था IT Ministry of India ने OTT platforms को इनको अपना physical address अगर इन्डिया में जाते हैं तो काफी जादा इनको बड़े एमांट में लॉस होने वाला है इनको बड़ा user base चला जाएगा इंडिया का इनको आज नहीं तो कल इनको accept करना पड़ेगा पड़ी यह लोग थोड़ा time माग रहे है IT Minister of India से और गई साथ में मैं आपको बतातूँ गईज यह सही कर रही है तो वो कम हो जाएगा और इसमें सक्त करवाई भी होगी जो भी यह करेगा फिलाल इस वीडियो में इतने ही तरफ से अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना चलाओं सबसार कर देना हमलों मिलते नेक्स वीडियो में तिल देन टेक कैर बाबाए